हेलो फेंट्स आज हम बात करेंगे स्वादेशी टूल पर इसमें एक फीचर रहाता क्रोस्लिंग विल्स में सौंड इनेबल और डिसेबल यानि सौंड ऑन और आफ करने का एक फीचर रहाता है जिसमें आप लॉक करेंगे तो यह सौंड विप नहीं करेगा और अनलोग करेंगे तो सौंड विप नहीं करेगा तो उसको डिसेबल और इनेबल करेंगे किस तरीके से स्वादेशी टूल पर होगा आज यह प्रोसेस करेंगे तो आए देखते हैं तो फिर से हम इसे आन कर लेते हैं यह पहले आन था लेकिन हमने फिर से शुरू से इसको प्रोसेस करते हैं ताके और ये केबल आप नहीं भी लगाएंगे तो चलेगा जिसे रिमोट मैच करने मीए तो आप देख सकते हैं सिर्फ इसमें लॉक अनलॉक हो रहा यह देखिए इंडिकेटर लाइट नहीं जल रहा तो आए शुरू करते हैं इसे किस तरीके से करना है एक बर और आपको देखा दें यह देखिए लॉक अनलॉक सिर्फ इंडिकेटर नहीं जल रहा तो हमें करना यह कि रिशेट का बटन दबाना और रिशेट का बटन दबाते ही इसे लोक अनलोक का बटन दबा के रखना तो चलिए प्रोसेस करते हैं यह हमने रिशेट बटन दबा दिया और इसे लोक अनलोक का बटन दबा के रखेंगे थोड़ी दर के लिए यह देखिए यह ओन हो गया और सांड भी बिलिंग कर रहा था और इंडिकेटर भी बिलिंग कर रहा था तो अब इसे छोड़ देंगे यह दन लिखे देगा और थोड़ा सा इंतिजार कर लेंगे तो आपको अभी देखा देते हैं यह हुआ यह नहीं हुआ यह देखिए इंडिकेटर बिलिंग करने लगा लोग अनलोग पे इंडिकेटर बिलिंग करने लगा और डिसेबल करने के लिए भी प्रोसेस वही है आपको डिसेबल करके भी देखा देते हैं कि अगर किसी का लाइट ओन है वो बोला सायरन बन करना है तो पूर सेम प्रोसेस आपको रिशेट बटन दबाना है और लॉक अनलोक का बटन ऐसे थोड़ी दर के लिए दबा के रखना और छोड़ देना जब तक यहां पर डन नहीं लिखे आपको दबा के रखना तो थोड़ लेते हैं बैक मेन्यू पर आने के लिए या गया और लोक अनलोक का बटन दबा के चेक कर लेते हैं यह देखिए Kayla हो गया यह झाल बेकी